अगर आपने एक एक लाइन खींच के उन्हें आपस में ज्वाइन करके चार स्क्वायर शेप के बॉक्सेस बनाए तो कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आपने उन्हीं बॉक्सेस के ऊपर फिर से एक दूसरे को काटती हुई कुछ रैंडम लाइंस ड्रॉ की और उन लाइंस के ठीक ऊपर चार सर्कल्स ड्रॉ किए तो भी कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आपने इन सर्कल्स के हाथों में पांच बलून पकड़ा के उन बलून्स और बॉक्सेस पे इंग्लिश अल्फाबेट के छब्बीस में से सिर्फ नौ लेटर्स का यूज किया तो आपका बनेगा April Fool.